हम आपको वर्चुल युनिवरसिटी में ओनलाइन आड्मिशन के लिए अपलाई करने का तरीका बताते हैं सबसे पहले वर्चुल युनिवरसिटी की वेब साइट खोल लीजिए www.vu.edu.pk अड्मिशन के लिए अपलाई करने के लिए आप युनिवरसिटी की मेन वेब साइट पर मौझूद अड्मिशन के मेन्यू में अपलाई ऑनलाइन पर क्लिक करके भी आप अड्मिशन पोर्टल में दाखिल हो सकते हैं Virtual University तमाम Admissions सिर्फ Online करवा रही है Admissions Portal में दाखिल होते ही आपके सामने ये पेज खुलेगा आपको Right Side पर कुछ लिंक्स नजर आ रहे हैं जो आपको Admissions के हवाले से मुतलगा Information फरहम करेंगे Left Side से Existing User के सेक्शन से आपको Login करके Online Apply करना है अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट नहीं बनाया तो नीचे New Registration के सेक्शन में आईए यहां पहले अपनी Nationality और नाम एंटर कीजिए इसके बाद अपना CNIC या Bay Form नंबर एंटर कीजिए CNIC या Bay Form नंबर एंटर करते हुए बहुत एहतियात कीजिए क्योंकि यह बाद में तबदील नहीं हो सकेगा यह CNIC या Bay Form नंबर आपका अपना होना चाहिए अपने वालिद, वालिदा या खांदानी सरबरा का CNIC मत एंटर करें बाद अज़ा अगर यहां एंटर किया गया CNIC या Bay Form नंबर आपके कवाइफ के साथ मैच ना हुआ तो आपका Form एकसेप्ट नहीं होगा इसके बाद आपने अपना इमेल आडरेस और मोबाइल नंबर एंटर करना है अगर आपने अभी तक अपना इमेल आडरेस नहीं बनाया तो नीचे दिया गया Create an Email Account का लिंक आपको Gmail पर ले जाएगा जिसके जरीए आप एक निया इमेल आडरेस बना सकते हैं जब आप इमेल आडरेस बना चुकें तो यहां पर वो इमेल आडरेस एंटर करना होगा इसके बाद आप जो भी पासवर्ड रखना चाहें वो एंटर कीजिए ये पासवर्ड मिनिमम एट और माक्सिमम ट्वेंटी कैरेक्टर्स का होना चाहिए और इसमें एक अपर, एक लोवर, एक नुमेरिक और एक स्पेशल कैरेक्टर्स जरूर होना चाहिए एक्जाम्पल के तौर पर एक पासवर्ड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसके बाद साइन अप पर क्लिक कीजिए साइन आप पर क्लिक करते ही, आपके सामने ये इलर्ट मेसेज आएगा और जो इमेल आडरेस आपने रिजिस्टर करते हुए एंटर किया था उस पर आपको वर्चुल युनिवरसिटी की जानिब से एक इमेल रिसीब होगी उस इमेल को खोलने पर आपको एक अक्टिवेशन लिंक नज़र आएगा उस लिंक पर क्लिक करते ही, आपके सामने एक विंडो ओपन होगी जिस पर आपको इमेल आडरेस वेरिफाई होने का मेसेज नज़र आएगा अब वापस आउनलाइन अडमिशन पोर्टल में आईए और यहां पर अपना CNIC या BFORM नंबर एंटर कीजिए जो पासवर्ड आपने रिजिस्टर करते हुए मखसूस किया था, वो एंटर कीजिए और साइन इन कीजिए अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हो तो Forgot Your Password का लिंक इस्तमाल करते हुए आप अपना पासवर्ड दुबारा हासिल कर सकते हैं इसके बाद साइन इन पर क्लिक करने से आप आउनलाइन अडमिशन पोर्टल में दाखिल हो जाएंगे यहां पर सबसे उपर आपको होम का लिंक नजर आ रहा होगा किसी भी सेक्शन से वापस इस पेज़ पर आने के लिए आप होम का लिंक इस्तमाल कर सकते हैं My Applications के साथ आपको Instructions का लिंक नजर आ रहा होगा Instructions के सेक्शन में आपको आउनलाइन अपलाई करने के मतालिक तमाम हिदायात English और उर्दू वर्जिन्स में पराहम की गई है इसके बाद आपको नीचे एक लिंक नजर आ रहा होगा Click here to apply for new program इस लिंक पर क्लिक करके आप दाखले के लिए आउनलाइन अपलाई कर सकते हैं आपके सामने Admission Form खुल चुका है जिसमें आपको कुछ sections नजर आ रहे हैं इस पेज़ पर आपको 6 sections नजर आ रहे हैं इनमेसे हर section में मुतलका information फराहम करने से आपकी application सब्मिट हो जाएगी अब हम पहले section प्रोग्राम सिलेक्शन की जाने बढ़ते हैं प्रोग्राम सिलेक्शन में सबसे पहले आप study from की option सिलेक्ट करेंगे अगर आप पाकिस्तान में मुकीम हैं तो within पाकिस्तान और अगर आप पाकिस्तान से बाहर रहते हैं तो outside पाकिस्तान की option सिलेक्ट करें outside पाकिस्तान की option सिलेक्ट करने से आपके सामने ये page खुलेगा जिसमें इम्तिहान देने के तरीके से मुतालिक तमाम कवाईद और जवाबित तरच हैं ये सारी information पढ़ने के बाद I accept पर क्लिक कीजिए और proceed to next step पर क्लिक करतीजिए अगर आप पाकिस्तान में मुकीम हैं तो ये option मत सिलेक्ट करें Virtual University के चंद डिग्री प्रोग्राम्स बिल खुसूस Biological Sciences के डिग्री प्रोग्राम्स सिर्फ पाकिस्तान में मुकीम लोगों को ही ओफर किये जाते हैं इस वक्त हम form within पाकिस्तान की option को सिलेक्ट करते हैं इसके बाद program के section से अपना मुकरर करता degree program सिलेक्ट करें Дegree program सिलेक्ट करने के बाद study program सिलेक्ट कीजिए अब study at के section में अपनी सहूलत के मुदाबिक option सिलेक्ट कीजिए यहां पर आपके सामने दो options आ रही है At Home और Virtual Campus याद रखें, आप कोई भी option select करें, आपकी fees पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा तमाम options का fee structure यकसा हैं और तमाम options को एक ही fee charge होगी अगर आपके पास computer, laptop या smartphone के साथ अच्छी connectivity यानि अच्छा internet connection मौझूद है तो आप study at home की option select कर सकते हैं अगर आपके पास ये सहुलियात मौझूद नहीं हैं तो आप virtual university का कोई भी campus जो आपके करीब तरीन हो select कर सकते हैं वर्चुल university के campus की दो categories हैं एक, virtual university own campus जिसमें ये सहुलियात आप तब भी ले सकते हैं अगर आपका status at home है तहाम दूसरी category, private virtual campus में आप ये facility study at home के status के साथ नहीं ले सकेंगे लिहाजा अगर आप virtual university के private campus में ये सहुलित लेना चाते हैं तो virtual university campus select कीजिए इसके बाद अपना शेहर select कीजिए शेहर select करने के बाद, preferred campus के drop-down menu से इस शेहर में मौझूद virtual university के तमाम campuses की फेहरिस्त आपके सामने खुल जाएगी यहाँ पर अपना preferred virtual university campus select कीजिए लिस्ट ओव virtual campuses select करके आप वी यू के तमाम campuses की फेहरिस्त और मैप पर इनकी location देख सकते हैं campus selection के बाद, नीचे मौझूद camera के icon पर click करके मखसूस campus की तसावीर भी देख सकते हैं अब save and move to next step पर click कीजिए अब हम form के दूसरे section personal information की जानिब चलते हैं यहाँ पर candidate information में अपना पूरा नाम, gender, तारीखे पे दाइश, नाशनालिटी और अपना mobile number एंटर कीजिए अगर आप पहले भी virtual university के student रह चुके हैं तो यहाँ मौझूद खाने में old v.u student ID एंटर कीजिए old v.u student ID के बाद अपने मुलक और फिर अपने शेहर का नाम सिलेक्ट कीजिए इस form को पूर करते हुए सारी information एहतियात से पूर करें क्योंकि बाद अजां किसी भी कवाइफ की दुरुस्तगी के लिए university आप से charge वजूल करेंगी इजाफी charges से बचने के लिए अपना नाम, बश्मूल स्पेलिंग्स, अपनी date of birth और दूसरे कवाइफ अपनी metric की सनद के मताबिक पूर करें इसके बाद आप अपने father या guardian की information फरहम करेंगे यहाँ पर अपने वालिद या guardian का नाम, उनका CNIC और mobile number एंटर कीजिए अगला section contact information का है जहां सबसे पहले आप अपने मुल्क का नाम और फिर शेहर का नाम सिलेक्ट करेंगे इसके बाद अपना आर्जी और मुस्तकिल पता फरहम करेंगे इसके बाद education section में आपको अपनी तालीम के बारे में मालूमात फरहम करनी है याद रखें कि इस section में आप अपनी असनाद, degrees या certificates पे दिये गए marks ही एंटर करेंगे बलत marks एंटर करने की सूरत में आपका form reject हो जाएगा वो तलिबा जो अपने FAA, FAC, यानि intermediate के result के मुंतजिर है result awaiting की option सिलेक्ट करें और मुतलका information फिल करें next section professional education का है जिसमें अगर आपके पास कोई professional degree है तो वो एंटर कीचिए अगले section में आपको अपनी employment के हवाले से information फराहम करनी है others के section में आपको कुछ दीगर मालूमात फराहम करनी है how did you first know about virtual university of Pakistan में मुतलका option सिलेक्ट कीजिए कि आपको सबसे पहले virtual university of Pakistan के बारे में कैसे मालूम हुआ अगर आप शोदा के लवाहिकीन में शामिल हैं तो यहां मौझूद icon पर क्लिक करके शोदा concession के लिए मुतलका form, recommendation letter और affidavit जमा कराएं इसके बाद save and move to next step पर क्लिक कीजिए अब हम admission form के तीसरे मरहले पर पहुँच चुके हैं अगर आप need based scholarship पर apply करना चाहते हैं तो yes का option select करके नीचे दिये गए form को पुर कीजिए याद रहे कि आपको ये scholarship सिर्फ इस सूरत में मिल सकती है अगर आप इसका form अपने admission form के साथ जमा कराएंगे Virtual University of Pakistan शोदा के बच्चों और बेवा को भी fee concession पराहम करती है अगर आप need based scholarship पर apply नहीं करना चाहते तो no का option सिलेक्ट कीजिए और save and move to next step पर क्लिक कर दीजिए specially able students के लिए fees में रियायत दी गई है इसको avail करने के लिए student को disabled form पुर करना होगा और उसके साथ वो documents भीजना लाजमी होंगे जो student की medical condition का proof होंगे अब हम form के चौते हिसे पर आ चुके हैं अगर आप course exemption या credit transfer के लिए apply करना चाहते हैं तो मुतालगा option सिलेक्ट कीजिए वो तलबा जो पहले से दो साल के degree program यानी बिये बियसी का इमतिहान पास कर चुके हैं और अपनी तालीम 16 साल तक लेके जाना चाहते हैं वो भी entry option के साथ BS program में दाखला ले सकते हैं ऐसे तालब इलमों को चाहिए के फॉर्म के इस हिस्से में तीसरी option को सिलेक्ट करें course exemption form को फिल करते हुए virtual university की website पर दी गई हदायात या course exemption policy जरूर पढ़ लीजिए course exemption form को जमा करने के लिए आपको एक fee भी charge की जाएगी ये form उस वक तक accept नहीं होता जब तक आप ये fee जमान नहीं कराएंगे अभी हम no की option को सिलेक्ट करते हैं और save and move to next step पर क्लिक करके next section की जानिब जाते हैं अब हम upload documents के step पर आ चुके हैं इस step पर आपने अपने तमाम original और genuine documents scan करके upload करने हैं सबसे पहले browse पर क्लिक करें अपना मुतलका document सिलेक्ट करें और upload now पर क्लिक करें तमाम documents का सिर्फ front view upload कीजिए अगर तालीमी असनाद के इलावा आपके कोई skills के या professional documents हैं तो उनको यहाँ upload कीजिए खयाल रहे किसी भी document का size 1MB से ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर कोई भी document आगे जाकर वलत या fake पाया गया तो university आपका दाखला किसी भी वक्त cancel कर सकती है और आपको black list भी कर सकती है black list होने की सूरत में आप शायद किसी और university में भी दाखला ना ले सकें documents upload करने के बाद move to next step पर क्लिक कीजिए अब हम admission form को submit कराने के लिए last step पर पहुँच चुके है इस से पहले कि हम इस admission form को submit करें आईए हम इस application का status देख लेते हैं home पर क्लिक करने से यहां आपके सामने इस application form का status आ जाएगा application submit कराने से पहले एक बार फिर अपने कवाइप और original documents चेक कर लीजिए इसके बाद आप declaration देंगे कि तमाम information बिलकुल सही फराहम की गई है I agree पर क्लिक कीजिए और review your application कीजिए application submit कराने से पहले एक बार अपने कवाइप और original documents चेक कर लीजिए इसके बाद submit application पर क्लिक कर दीजिए अब आपका form या accept होगा या reject होगा अगर आपका form किसी document की वज़ा से या किसी और वज़ा से reject होता है तो आप एक निया form जमा करा सकते हैं इसके बाद आपको एक notification मिलेगा जो ये verify करेगा कि आपकी application जमा हो चुकी है इसके बाद आप अपना voucher लीजिए और अपनी पी जमा कराईए यहां आपको एक cloud का icon नजरा रहा है जब आप fees जमा कराएंगे तो ये icon खुद बखुद नजराना बंद हो जाएगा अगर आपने fee मकरर करदा bank में अस खुद जाकर जमा कराई है और ये cloud का icon गाइब नहीं होता तो आप इस पर क्लिक करके fee receipt की student copy अपलोड कर सकते हैं प्रिंट voucher पर क्लिक करके आप ये चलान फॉर्म हासिल कर सकते हैं दिये गए banks में से किसी bank या टेलेन और easy पैसा या ओमनी दुकान के जरिए आप ये चलान जमा करवा सकते हैं अगर आप bank में चलान जमा कराने की बजाए घर बैटे ऑनलाइन पैमेंट करना चाहे तो pay online पर क्लिक कीजिए यहाँ पर कुछ मतलगा information फराहम करने के बाद आप घर बैटे अपने debit या credit card के जरिए fee जमा करवा सकते हैं एक बात का खयाल रखें कोई भी रकम, bank या मखसूस करदा चैनल्स में ही जमा करवाएं Virtual University of Pakistan किसी और को authorized नहीं करती कि वो आप से पैसे वसूल करें बात अजां किसी नुकसान की सूरत में Virtual University जिमेदार नहीं होगी उमीद करते हैं आपको online admission form जमा कराने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी अगर form जमा करवाते हुए आपको कोई दुश्वारी पेश आए तो अपने करीबी campus से रहनमाई हासिल करें या info desk के इन numbers पर call करके मालूमात हासिल करें 0304 111 088 0 या troll free number 111 880 880